स्वागत है आपका मंतली करंट अफेर्ज में शुरू करते हैं प्राश्चन अगला प्राश्चन किसने अपनी आत्मकथा Four Stores of Destiny का अनावरन किया है ए जनरल मनोज पांडे बी जनरल दल्बीर सिंग सुहाग सी जनरल एमेम नर्वने डी चीफ मार्शल राकेश सिंग आंसर जनरल एमेम नर्वने एक्स्प्लिनेशन जनरल एमेम नर्वने ने अपनी आत्मकथा Four Stores of Destiny का अनावरन किया ये किताब 2020 में लद्दाक गतिरोद के दौरान गलवान घाटी सैन्य जड़ब के महत्वपूर्ण क्षन का खुलासा करती है पूर्व सेना प्रमुख ने अपने संस्मरन में लिखा है अगनिपत योजना ने सेना को आश्चर्य चकित कर दिया था और ये नौसेना और वायू सेना के लिए अचानक जखका था जनरल नर्वने 31 डिसंबर 2019 से 30 अप्रेल 2022 तक सेना प्रमुख थे अगला प्राशन हाल ही में सेबी किसे बीएसी के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त करने की मंजरी दी है ए प्रमोद अग्रवाल बी महरा अग्रवाल सी अभिजीत मुखरजी डियानन दुबे आंसर प्रमोद अग्रवाल एक्स्प्लेनेशन बजार नियामक भारतिय प्रतिभूती और विनिमय बोर्ड सेबी ने बॉंबे स्टॉक एक्स्चेंज बीएसी के अध्यक्ष और सारवजनिक हित निदेशक के रूप में प्रमोद अग्रवाल की नियुक्ती को मंजूरी दे दी है बीएसी के बोर्ड द्वारा 13 दिसंबर को अग्रवाल की नियुक्ती को मंजूरी देने के बाद सेबी की मुहर लगी है अगला प्राश्न हाल ही विकिस राज्य सरकार ने गिगवकस के लिए 5 लाख रुपे का दुरघतना बीमा पेश किया है अगला प्राश्न हाल ही में बिसलेरी ने किसे अपना ग्लोबल ब्रांड अमबैसदन नियुक्त किया है भारत के अग्रणी मिनरल वाटर ब्रांड बिसलेरी ने दीपिका पादुकोन को अपना पहला वैश्विक ब्रांड एमबैसदर और नए बिसलेरी अभ्यान हैश्डरिन किटप में शामिल किया है सोलहवे विता आयोग का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है एक डॉक्टर अर्विन्द पंगरिया, बीक रित्विक रंजनम पांडे, सीक निर्मला सीतारमन, डीक डॉक्टर सुब्रमन्यम स्वामी, आंसर, डॉक्टर अर्विन्द पंगरिया, एक्स्प्लिनेशन, नीती आयोग के पूर्वु पाध्यक्ष और वर्तमान कोलंबिया विश्विद्याले के प्रोफेसर डॉक्टर, अर्विन्द पंगरिया, सोलहवे, विता आयोग के अध्यक्ष के रूप में काम करेंगे, रित्विक रंजनम पांडे को आयोग का सचिव नियुक्त किया गया है, केंद सरकार द्वारा गठित सोलहवां वितायोग, संग और राजियों के बीच करों के बढ़्टवारे, राजय स्वनुदान और राजय के वितायोगों द्वारा की गई सिफारिशों के आधार पर राजय में पंचायतों और नगर पालिकाओं के संसाधनों के संपूरन के लिए राजय की संचित निधी को बढ़ने के लिए आवश्य कुपायों पर अपनी सिफारिश देगा अगला प्राश्ण इसरो द्वारा लॉंच किये गए एक्सरे पोलारिमीटर सेटिलाइट एक्सपोसर्ट का प्राथ में कुद देश्य क्या है एक वायुमंदलीय स्थितियों का अध्यायन इसरो ने नए साल के पहले ही दिन इतिहास रचते हुए एक्सरे पोलारिमीटर सेटिलाइट एक्सपोसर्ट कोश्री हरी कोटा की सतीश धवन स्पेस सेंटर से लॉंच किया ये आकाशी इस्रोतों से X-ray उत्सर्जन के अंतरिक शाधारिक भुरुवी करन माप में अनुसंधान करने वाला इस्रो का पहला समर्पित वैज्ञानिक उपग्रह है इससे ब्लैक होल्स और सुपनोवा जैसी सुदूर चीजों की स्टडी के लिए लॉंच किया गया सामबा जम्मू में दिव्यांगों के कौशल विकास, पुनर्वास और सशक्तिकरन के लिए समगरक शेत्रिय केंद CRC का उद्घाटन किसने किया गया A. डॉक्टर वीरेंद्र कुमार B. शीतल नंदा C. मनोज सिनह D. डॉक्टर रोहनिका शर्मा Answer. मनोज सिनह Explain. केंद शासित प्रदेश जम्मू और कश्मीर के उपरा जपाल श्री मनोज सिनहा ने समावेशिता और सशक्तिकरन की दिशा में एक महत्वपूर्ण प्रगती को प्रदर्शित करने वाले एक महत्वपूर्ण कार्यक्रम में दिव्यांगों के कौशल विकास, पुनर्वास और सशक्तिकरन के लिए समग्रक शेत्रिय केंद CRC के शुभरम के साथ CRC सांबा जम्मू पंडित दीन दयाल उपाध्याय राष्ट्रिय शारीरिक दिव्यांग जनों के लिए संस्थान पीडियो एन इपी पीडिक में समारक अमरिद भारत एक्सप्रेस, आंसर, अमरिद भारत एक्सप्रेस, एक्स्प्लेनेशन, हाइ स्पीड वंदे भारत ट्रेनों के स्लीपर संसकरन को अमरिद भारत एक्सप्रेस कहा जाता है अमरिद भारत एक्स्प्रेस का उधातन 30 दिसंबर को उत्तर प्रदेश के अयोध्या से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोधी ने किया इस ट्रेन में विभिन यात्रा आवश्यक्ताओं को पूरा करने के लिए विशेश रूप से द्वितिय श्रेनी और स्लीपर श्रेनी के दिब्बे शामिल है अगला प्राशन भारतिय रिजर्व बैंक ने कोटक महिंद्र बैंक के अध्यक्ष के रूप में किसे मंजूरी दी है? अ. उदै कोटक B. CS राजन C. प्रकाश अप्ते D. आशांक सिंग Answer. CS राजन Explanation भारतिय रिजर्व बैंक RBI ने हाल ही में कोटक महिंद्र बैंक के अंशकालिक अध्यक्ष के रूप में CS राजन की नियुक्ती को मंजूरी दे दी है, जो वित्य संस्थान के लिए एक महत्वपूर्ण विकास है राजन का कार्यकाल एक जनवरी 2024 को शुरू होने वाला है, जो दो वर्ष की अवधी तक चलेगा भारत का पहला पंडुक्वी परियतन किस राज्य में शुरू किया जाएगा? A. गुजरात B. ओरिसा C. केरल D. महराष्ट्रा Answer. गुजरात Explanation गुजरात सरकार देश का पहला पंडुक्वी परियतन शुरू करने जा रहा है ये प्रोजेक्ट द्वारका शेहर के तक पर एक छोटी से द्वीग, बेग द्वारका के आसपास शुरू की गई है इसके लिए गुजरात सरकार ने मजगाउं डॉक लिमिटेड एमडियल के साथ हाथ मिलाया है इस प्रोजेक्ट के दिवाली दो हजार चॉबी से पहले शुरू होने की संभावना है इस टूरिस्ट पंडुबी का भार लगभग 35 तरन होगा और इसकी क्षमता 30 यात्रियों को ले जाने की होगी अगला प्राश्ट्न संयोक्त राष्ट सुरक्षा परिशत द्वारा अफगानिस्तान में शांती के लिए किसे विशेश दूट बनाया गया है ऑफगानिस्तान के पूर्व राष्ट्रपती हामिद करजई को संयोक्त राष्ट सुरक्षा परिशत द्वारा अफगानिस्तान में शांती के लिए विशेश दूट के तौर पर नामित किया गया है चीन और रूस सुरक्षा परिशद में लाए गए इस प्रस्ताव पर मद्दान से दूर रहे जबकि 13 देशों ने इस प्रस्ताव का समर्थन किया गौर तलब है कि साल 2021 में तालिबान ने अफगानिस्तान की सत्ता पर कबजा किया था अगला प्राश्न रक्षा मंत्री राजनात सिंग ने यूपी के किस शहर में बालिकाओं के लिए पहले सैनिक स्कूल का उद्धाटन किया ए लखनव, बी मुरादाबाद, सी वारानसी, डी मतुरा, आंसर, मतुरा, एक्स्प्लेनेशन रक्षा मंत्री राजनात सिंग उत्तर प्रदेश में मतुरा के व्रिंदावन में बालिकाओं के लिए पहले सैनिक स्कूल, सम्वेद गुरुकुलम्त सैनिक स्कूल का उद्धाटन किया सरकार ने साल 2019 में इस तरह कि सो नैसेनिक स्कूलों की स्थापना की पहल की थी, जिन में से 42 विद्याले स्थापित किये जा चुके हैं इसके तहद गेर सरकारी संगठनों निजी प्राजे सरकारी विद्यालेों के साथ साजेदारी की गई है अगला प्राश्न स्किनकेर ब्राण्ड निविया इंडिया ने किसे अपना नया प्रबंध निदेशक नियुक्त किया है स्किनकेर ब्राण्ड निविया इंडिया ने हाल ही में गीतिका मेहता को अपना नया प्रबंध निदेशक नियुक्त किया है गीतिका महता के पास FNCG क्षेत्र में दो दशकों से अधिक का अनुभव है इससे पहले गीतिका 2.5 साल तक हशे इंडिया की प्रबंध निदेशक थी अगला प्राश्न हाल ही में भारत के किस संगथन द्वारा भारतिय शिक्षा जगत और उद्योगों के लिए सनरचनात्मक विशलेशन सौफ्ट्वेर फीस्ट बनाया गया है इस सौफ्ट्वेर का उप्योग रॉकेट, विमान, उपग्रा, भावनादी सहित विभिन प्रकार की संरचनाओं का परिमिक तत्व विशलेशन करने के लिए किया जाता है फीस्ट सौफ्ट्वेर का नेशुल परीक्षन इसरो, विएससी वेबसाइट पर भी उपलब्ध है हाल ही में अधिनियमित भारतिय न्याय सहिता, बी एनेस, नामक अपरादिक सहिता के तहत है टेंडरन मामलों में क्या जुर्माना और जेल की अवधी निर्धारित है ए, पांच लाख रुप्य जुर्माना, पांच साल की जेल, बी, सात लाख रुप्य जुर्माना, दस साल की जेल, सी, दस लाख रुप्य जुर्माना, साथ साल की जेल, डी, कोई जुर्माना नहीं, पंदरा साल की जेल, आंसर, बी, सात लाख रुप्य जुर्माना, दस साल एक्स्प्लिनेशन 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 विस्तारित समूह को अक्सर BRICS PLUS कहा जाता है हालांकि किसी आधिकारिक नाम की घोशना नहीं की गई है BRICS समूह शुरुआत में 2006 में ब्राजील, रूस, भारत और चीन द्वारा गठित किया गया था 2010 में दक्षन अफ्रीका को शामिल करने के साथ इसका विस्तार हुआ अगला प्राशन किस भारती राज्य ने 2024 के पहले दिन 108 स्थानों पर एक साथ सामूहिक सूर्य नमस्कार करने का गिनीज रिकॉर्ड बनाया A. गुजराक B. करनाटक C. महाराष्ट्रा D. राजस्थान A. गुजराक Explanation गुजराक में 1. जन्वरी 2024 को नए साल का स्वागत करते हुए 108 स्थानों पर एक साथ सबसे अधिक लोगों द्वारा सूर्य नमस्कार करने का गिनीज वर्ड रिकॉर्ड बनाया सूर्य नमस्कार के दौरान सिर्फ मोधेरा सूर्य मंदर में 2000 से ज्यादा लोग शामिल हुए अगला प्राश्ट्न जन्वरी 2024 में राजस्थान में भारत और सयुक्त अरब अमिरात के बीच आयोजित सयुक्त सैन्य अभ्यास का क्या नाम है? A. डेज़ट स्टॉर्म 2024 B. डेज़ट थंडर 2024 C. डेज़ट साइकलोन 2024 D. डेज़ट मिराज 2024 Answer C. डेज़ट साइकलोन 2024 Explanation भारत और सयुक्त अरब अमिरात के बीच सयुक्त सैन्य अभ्यास डेज़ट साइकलोन 2024 दो जन्वरी से पंद्रल जन्वरी तक राजस्थान में निर्धारित है। दोनों देशों की सैन्य टुकलियों में 45 कर्मी भाग ले रहे हैं। अगला प्राश्ट्न किसे हाल ही में MS स्वामिनाथन पुरसकार से सम्मानित किया गया। चौदरी चरन सिंध हर्याना क्रिशी विश्विद्याले के कुलपती प्रोफेसर बी आर कंबोज को प्रतिष्थित MS स्वामिनाथन पुरसकार से सम्मानित किया गया है। कंबोज को यह अवर्ट क्रिशी विज्ञान के क्षेत्र में विज्ञानिक और विस्तार विशेशगय के रूप में उनके योगदान के लिए दिया गया। करनाटक के राजयपाल थावर्चंद गहलोत ने उन्हें ये पुरसकार प्रदान किया। हाल ही में स्वदेश दर्शन 2.0 योजना में किस वन्यजीव अभ्यारन्य को शामिल किया गया। A. डैब्रीगर वन्यजीव अभ्यारन्य B. कोटागर वन्यजीव अभ्यारन्य C. हदागर वन्यजीव अभ्यारन्य D. सुनाबिरा वन्यजीव अभ्यारन्य Answer A. डेब्रीगर वन्यजीव अभ्यारण्य Explanation परियतन मंत्राले ने डेब्रीगर वन्यजीव अभ्यारण्य को स्वदेश दर्शन 2.0 योजना में शामिल किया है स्वदेश दर्शन कार्यक्रम भारत सरकार के परियतन मंत्राले द्वारा साल 2015 में शुरू किया गया था जो सो प्रतिशत केंद्रिय फन की योजन है डेब्रीगर वन्यजीव अभ्यारन्य ओलेसा के बर्गर जिले में हीरा कुन बांध महानदी नदी के पास थित है अगला प्राश्न अगला प्राश्न विश्व ड्रेल दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है ब्रेल, अंधों और द्रिष्टिबाधित लोगों के लिए एक स्पर्षनिय लेखन प्रनाली है इस दिन का उदेश नेत्रहीनों और द्रिष्टिबाधितों के लिए संचार पध्धती के रूप में ब्रेल के महत्व के बारे में जागरूपता बढ़ाना है अगला प्राशन एक उत्पाद ओडियोपी पहल को बढ़ावा देने में महत्वपून प्रयासों और सफलताओं को मान्यता देना है यह उत्सव तीन जन्वरी से दस जन्वरी तक चलेगा इस दोरान देश में आत्मनिर्भरता की दिशा में हुई प्रगती का प्रदर्शन किया जाएगा और एक जिला और एक उत्पाद ओडियोपी के विजिताओं को पुरस्कृत भी किया जाएगा हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कि स्थान पर महर्शी वालमिकी हवाय एटे का उत्धाटन किया है इस हवाय एटे के चरनीक को 1450 करोर रुके से अधिक की लागत से विक्सित किया गया है इस हवाय एटे की टर्मिनल भवन का क्षेत्रफल 6500 वर्ग मीटर होगा ये सालाना लगभग 10 लाख यात्रियों को सेवा प्रदान करेगा अगला प्राश्ट हाल ही में सरकार द्वारा लॉंच किया गया प्रेरना क्या है A. एक नया खेल गतिविधी कार्यक्रम B. एक अनुभवात्मक शिक्षन कार्यक्रम C. एक सरकारी रोजगार योजना D. एक चात्रवृत्ती पहल Answer B. एक अनुभवात्मक शिक्षन कार्यक्रम Explanation प्रेरना भारतिय शिक्षा प्रणाली की सिध्धानतों और मूल्य आधारित शिक्षा के दर्शन के एनुरूप है जैसा कि राष्ट्रिय शिक्षा नीती 2020 में उलिखित है प्रेरना का मुख्य फोकस विद्यार्थियों में नित्रित्व गुनों का विकास करना है अगला प्राश्ट खाल ही में किस ऑस्ट्रेलियाई बल्लेबाज ने एक दिवसिय अंतराश्ट्रिय क्रिकेट से सन्यास की घोषना की है इससे पहले डेविद वनर ने टेस्ट करिया से भी सन्यास की घोषना की थी डेविद वनर आस्ट्रेलियाई वनर इतिहास में छटे सबसे ज़्यादा रन बनाने वाले खिलाडी है वनर ने अपने 161 दिवसिय मैचों में 6932 रन बनाई जिसमें 22 शतक भी शामिल है अगला प्राश हाल ही में केंद्रिय ग्रह मंत्री अमित शाह ने किस शहर में राष्ट्रिय सहकारी डेरी संग कार्याले के नए कार्याले भवन की आधारशिला रखी है केंद्रिय ग्रह मंत्री अमित शाह ने गांधी नगर में राष्ट्रिय सहकारी डेरी संग कार्याले के नए कार्याले भवन की आधारशिला रखी है इस कार्यक्रम के दोरान अमित शाह ने 25 भारतिय राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के 37 विजेताओं को NCDFIE मार्केट पुरसकार भी प्रदान किये करनातक मिल्क फेडरेशन नंदिनी दिल्ली में मदर डेरी और तमिलनाडू में एविन डेरी प्लेटफॉर्म पर कारोबार के मामले में NCDFIE मार्केट अवार्ड्स के शीर्ष तीन विजेता थे अगला प्रश्न इंडिया इंटरेशनल ज्वालेरी ट्रेट शो का सोलहवा संसकरन कहां आयोजित हो रहा है A. नई दिल्ली B. पुने C. चैन्नाई D. मुंबई Answer D. मुंबई Explanation केंद्रिय वानिज्य मंत्री पियुष गोयल ने 4 जन्वरी 2024 को मुंबई में इंडिया इंटरेशनल जूल्डी ट्रेट शो आयाई जेस 2024 का उधधातन किया ये ट्रेट शो चार से 7 जन्वरी तक जेयो वर्ल्ड कन्वेंशन सेंटर, B. केसी में और 5 से 8 जन्वरी तक बॉम्बे एकजीबिशन सेंटर, गोरे गाउ में आयोजित की जाएगी श्री गोयल ने इस बात पर जोर दिया कि फैशन और आभूशनों का सयोजन भारत को दुनिया भर में एक पसंदीदा विवास थल के रूप में स्थापित कर सकता है कादियाल साडिया किस राज्य से संबंधित है जिसे हाल ही में GI टैग मिला है एक एरल, बी पस्चम बंगाल, सी महाराष्टरा, डी बिहार, आंसर, बी पस्चम बंगाल, एक्स्प्लेनेशन, राष्ट्रिय जी आई ड्राइव मिशन के एक भाग के रूप में पस्चम बंगाल की कादियाल साडियों को भोगोलिक संकेत GI टैग प्रदान किया गया है इसके साथ ही पस्चम बंगाल के कुछ अन्य प्रोड़क्ट को GI टैग दिया गया है जिसमें सुंदर्बन शहद, जल्पाई गुडी जिले से काला नुनिया चावल, तंगेल और गोरोड शामिल है अगला प्राश्न हाल ही में दिल्ली के रंग भवन सभागार में राम मंदर, राष्ट्र मंदर एक साजी विरासत नामक पुस्तक का अनावरन किसने किया है इस कुस्तक विमोचन समारों में विश्व हिंदू परिशद के अध्यक्ष आलोग कुमार और श्री राम जन्मभूमी तीरक शेत्र के कोशाध्यक्ष गोविन्द गिरी महराज सहित प्रमुक्राइब अगला प्रश के विशिष्ट कमांडो माकोस ने मालवाहर जहाज को साफ करने के लिए उप्रेशन चलाया 15 भारतियों सहित चालक दल के सभी 21 सदस्यों को बचा लिया गया है और विशुरक्षित हैं अगला प्राशन 2024 ती 20 पुरुष क्रिकेट विश्व कप वेस्ट इंडीज और संयुक्त राज्य अमेरिका में कब आयोजित किया जाएगा एक जून से 29 जून 2024 अंतर राश्ट्रिय क्रिकेट परिशद ICC ने 2024 T20 पुरुष क्रिकेट विश्व कप के लिए समुहों की घोशना कर दी है ये टूर्नामेंट एक जून से 29 जून 2024 तक वेस्ट इंडीज और संयुक्त राज्य अमेरिका में आयोजित किया जाएगा अगला प्राश जन्वरी 2024 में बिम्स्टेक के महा सचिप का पड़ किसने ग्रहं किया A. मनी शंकर आयर B. लाल मनी त्रिपाथी C. मुकेश यादव D. इंद्रमनी पांडे Answer D. इंद्रमनी पांडे Explanation भारत के वरिष्ट राजनेक राजदू उतिंद्रमनी पांडे ने 4 जन्वरी 2024 को धाका में बहुक्षेत्रिय तकनीकी और आर्थिक सहयोग के लिए बंगाल की खाड़ी पहल्प बिम्स्टेक के महा सचिप का पड़ ग्रहन किया केंद्रिय मंत्रमन्डल ने किस वर्ष तक मिशन शून्य कार्बन उत्सर्जन प्राप्त करने के उत्देशि से भारती रेलवे के सहयोग के लिए एक समझोता ग्यापन पर हस्ताक्षर करने को मंजूरी दे दी है A. 2030 B. 2035 C. 2040 D. 2045 Answer A. 2030 Explanation 5 जन्वरी 2024 को केंद्रिय मंत्रमंडल ने भारत और United States Agency for International Development USAID भारत के बीच एक समझोता ग्यापन पर हस्ताक्षर करने को मंजूरी दे दी है ये समझोता ग्यापन 2030 तक मिशन शून्य कार्बन उत्सर्जन प्राप्त करने के उद्देश इसे भारती रेलवे के सहयोग के लिए है इससे भारती रेलवे आयातित इंधन जैसे डीजल, कोईला आदी पर निर्भरता कम कर सकेगा किस IIT के शोध करताओं ने कैंसर रोधी दवा केम्टो थेसिन का उत्पादन बढ़ाने के लिए नाथापोडाइट्स निमोनियाना की पादप कोशिकाओं को संशोधित किया है A. IIT मंडी B. IIT मदरास C. IIT कानपूर D. दोनो A और B Answer D. दोनो A और B Explanation IIT मदरास और IIT मंडी के शोध करताओं ने कैंसर रोधी दवा केम्टो थेसिन का उत्पादन बढ़ाने के लिए एक पौधे की कोशिकाओं को संशोधित किया Cancer रोधी दवा केम्टो थेसिन सीपीटी नाथापोडाइट स्निमोन याना नामाक लुपतपराय पौधे से बनाए जाती है एक टन सीपीटी का उत्पादन करने के लिए लगभग एक हजार टन पौधे सामगरी की आवश्यक्ता होती है इस पौधो की आबादी में 20 प्रतिशत की गिरावट आई है और यह आयूसियन की लाल सूची में है अगला प्राश्ण जन्वरी 2024 में भारत और किस देश ने हाइड्रोकार्बन क्षेत्र में सहयोग बढ़ाने के लिए एक समझोते पर हस्ताक्षर किये ए इटली, बी गुयाना, सी फ्रांस, डी केनिया, आंसर, बी गुयाना, एक्स्लेनेशन भारत और गुयाना ने हाइड्रोकार्बन क्षेत्र में सहयोग बढ़ाने के लिए एक समझोते पर हस्ताक्षर किये समझोता ग्यापन हाइड्रोकार्बन क्षेत्र की संपूर्ण मूल्य श्रिंखला को कवा करेगा जिसमें गुयाना से कच्चे तेल की सोर्सीन, गुयाना के अन्वेशन और उत्पाधन क्षेत्र में भारतिय कमपनियों की भागीदारी, कच्चे तेल शोधन के क्षेत्रों में सहयोग आदी शामिल है। अगला प्राशन भारत का खिलोना निर्याद 2014, 15 में 96 मिलियन डॉलर से बढ़कर 2022, 23 में कितना हो गया। 52 प्रतिशत घटकर 332 मिलियन डॉलर से 169 मिलियन डॉलर हो गया। भारत में बने खिलोनों की सफलता की कहानी पर एक केस्टडी के अनुसार, आयात शुल्क में वृद्धी और गुनवत्ता नियंत्रन जैसे उपायों के कारण खिलोनों के निर्याद में वृद्धी हुई और आयात में गिरावट आई। दो हजार अठाइस तक खिलोना निर्याद बढ़कर 3 बिलियन डॉलर होने की संभावना है। जो इतिहास का अब तक का सबसे छोटा टेस्ट मैच बन गया। भारत ने नियूलेंड स्टेस्ट साथ विकेट से जीत कर श्रिंखला एक, एक से बराबर कर ली लेकिन इस प्रक्रिया में उन्होंने अपना ही रिकॉर्ड तोर दिया। जो पहले 2021 में इंग्लेंड के खिलाफ 842 गेंदों का था। डिसंबर 2023 में भारत मालदीव संबंधों में गिरावट का कारण क्या था। जो पहले तक आकर्शन की केंद्र की रूप में प्रचारित करने की कारण अपमांजनक टिपनी की। इससे भारत मालदीव संबंधों में खटास आ गई। भारत सरकार ने इस मुद्धे को मालदीव के सामने उठाया, जिसके बाद मालदीव सरकार ने तीन मंत्रियों को निलंबित कर दिया। बंगाल की खाड़ी में कृष्णा गोदावरी बेसिन डीप सी प्रोजेक्ट किसके द्वारा संचालित किया जा रहा है। A. Reliance Refinery, B. Ongc, C. Indian Oil, D. भारतिय पेट्रोलियम, Answer, B. Ongc, Explanation, Ongc ने बंगाल की खाड़ी में कृष्णा गोदावरी बेसिन में अपनी प्रमुक गहरे समुद्र परियोजना से तेल उत्पादन शुरू कर दिया है। पेट्रोलियम एवं प्राकृतिक गैस मंत्री हरदीप सिंग पूरी ने कहा कि प्रती दिन 45,000 बेरल ओल और प्रती दिन 10 मिलियन मानग घन मीटर से अधिक गैस का उत्पादन होने की उम्मीद है। इस परियोजना से वर्तमान राष्ट्रिय तेल उत्पादन में 7 प्रतिशत और राष्ट्रिय प्राकृतिक गैस उत्पादन में 7 प्रतिशत की व्रिद्धी होने की उम्मीद है। इस साल जुलाई में युनेस्को की विश्व धरोहर समिती की अध्यक्षता और मेजबानी करेगा। ये पहला मौका होगा जब भारत इस समिती की अध्यक्षता करेगा। यह उनेस्को की एक समिती है। विश्व धरोहर समिती ने अपने 1977 में 46 वा सत्र भारत नई दिल्ली में आयोजित करने का निर्ने लिया था जो 21 जुलाई से 31 जुलाई 2024 तक आयोजित किया जाना है। अगला प्राश्ण ए, साथ जन्वरी, बी, आर्ट जन्वरी, सी, नौ जन्वरी, डी, दस जन्वरी, आंसर, सी, नौ जन्वरी, एक्स्प्लिनेशन हर साल नौ जन्वरी को प्रवासी भारतिय दिवस मनाया जाता है। प्रवासी भारतिय दिवस पर विभिन प्रकार के सम्मेलनों का आयोजन किया जाता है। प्रवासी भारतिय दिवस या अनराई दिवस राश्ट्र पिता महात्मा गांधी के भारत वापसी की याद में प्रतिवर्ष मनाया जाता है। 9 जन्वरी 1915 को गांधी जी दक्षन अफ राइफल, बी, कुरुशों और महिलाओं की 10 मीटर एयर पिस्टल, सी, कुरुशों और महिलाओं की 50 मीटर पिस्टल, डी, कुरुशों और महिलाओं की 25 मीटर रेपिद फायर पिस्टल, आंसर, बी, कुरुशों और महिलाओं की 10 मीटर एयर पिस्टल, एक्स्प्यनेशन, अगला प्राश्न अगला प्राश्न वाइब्रेंट गुजरात ग्लोबल ट्रेड शो के उद्धाटन में किन दो देशों के राष्ट्रपती उपस्थित थे अ, मोजाम्बिक और तिमोर लेस्ते, बी, मोजाम्बिक और सहयुक तरब अमीरात, सी, जर्मनी और सहयुक तरब अमीरात, डी, मोजाम्बिक और मालदीव, आंसर, अ, मोजाम्बिक और तिमोर लेस्ते एक्स्प्लिनेशन, प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी ने 9 जन्वरी 2024 को गांधीनगर में वाइबरेंट गुजरात ग्लोबल ट्रेड शो का उदगातन किया इस कार्यक्रम में मोजामबिक के राष्ट्रपती फिलिप न्यूसी, तिमोल लेस्टे के राष्ट्रपती जोस रामोस होटा और बुजरात के मुख्यमंत्री भुपेंद्र पटेल ने भाग लिया इस ग्लोबल ट्रेड शो की गितनी दुनिया की सबसे बड़े व्यापार शो की तौर पर की जा रही है इसमें एक ही जगह पर कई उद्द्योगों और व्यापार क्षेत्रों को प्रदर्शित किया जाएगा इसका मुख्य उद्देश्य व्यापार के साथ नई तक्नीक को साजा करना है अगला प्राश्ट असम सरकार के सहयोग से आठ पुर्वोत्तर राज्यों और पूर्वीक शेत्र के चार राज्यों को शामिल करते हुए 9-10 जनवरी 2024 को दो दिवसिय सम्मेलन का आयोजन कर रहा है वाइब्रेंट गुजरात ग्लोबल समित 2024 में मुख्य अतिती के रूप में किसने भाग लिया A. संयुक्त अरब अमीरात के राश्ट्रपती B. नेपाल के राश्ट्रपती C. संयुक्त राज्य अमेरिका के राश्ट्रपती D. इज्राइल के प्रधान मंत्री A. संयुक्त अरब अमीरात के राश्ट्रपती Explanation संयुक्त अरब अमीरात के राश्ट्रपती और अबुधाबी के शासक शेक मोहमद बिन जाय अदल नाहयान ने मुख्य अतिती के रूप में भाग लिया जो भारत और संयुक्त अरब अमीरात के बीच गहरे संबंधों का प्रतीक है Vibrant गुजरात शिखर संमेलन के दसमें संसकरन का आयोजन 10 से 12 जनवरी तक गांधी नगर में होगा इस वर्ष के संमेलन का विशय गेटवे टू द फ्यूचर है संमेलन में 34 देश और 16 संधठन शामिल होंगे अगला प्राश्न नासा के आर्टेमिस कार्यक्रम का प्राथमिक लक्षे क्या है A. मंगल ग्रह पर अंतरिक्ष स्टेशन की स्थापना B. मंगल ग्रह पर इंसानों को भेजना C. इंसानों को चांद पर वापस भेजना D. शुद्र ग्रहों की खोज Answer C. इंसानों को चांद पर वापस भेजना Explanation आर्टेमिस कार्यक्रम अमेरिकी अंतरिक्ष एजेंसी नासा के द्वारा निर्देशित एक अंतरिक्ष कार्यक्रम है जिसका प्राथमिक लक्ष हमारे चांद पर फिर से मनुश्यों को भेजना खास कर उसके दक्षली ध्रूव पर पहुँचा कर वापस लाना है और उसके बारे में और ज्यादा जानकारी जुटाना है अगला प्राश्ण विश्व हिंदी दिवस हर साल 10 जन्वरी को क्यों मनाया जाता है A. हिंदी कव्यों का सम्मान करना B. हिंदी संस्कृति को पहचानना है C. हिंदी साहित्य का जश्न मनाने के लिए D. विदेशों में हिंदी भाशा को बढ़ावा देना Answer D. विदेशों में हिंदी भाशा को बढ़ावा देना Explanation विश्व हिंदी दिवस 10 जन्वरी 2024 को मनाया गया विश्व स्तर पर हिंदी भाशा के उप्योग को बढ़ावा देने के लक्شय के साथ हिंदी भाशियों के योगदान का सम्मान करने भाशा के महत्व को समझने और लोगों को इसके महत्व के बारे में बताने के लिए मनाया जाता है ऐसे में हाम सभी को मिलकर निर्धारिक तिथी पर विश्व हिंदी दिवस मनाना चाहिए ताकि योवा पीडी को इसके बारे में पता चले अगला प्राश्ट गैब्रीयल अटल किस उम्र में आधुनिक फ्रांसी सी इतिहास में सबसे कम उम्र के प्रधान मंत्री बने ए, 40, B, 34, C, 30, D, 37, Answer, B, 34 एक्स्प्लेनेशन 34 वर्षिय गैब्रीयल अटल फ्रांस के सबसे कम उम्र के और समलेंगिक प्रधान मंत्री होंगे फ्रांस के राश्ट्रपती इमेनुल मेकरॉन ने मंगलवार को अपने करीबी शिक्षा मंत्री गैब्रीयल अटल को वर्तमान प्रधान मंत्री एलिजाबेट के इमिग्रेशन के मुद्दे पर राजनीतिक तनाव बढ़ने की वज़ह से इस्तीफा के बाद ने प्रधान मंत्री रूप में चुन लिया है अगला प्राश 27 में राश्ट्रिय युवा महुत्सव का आयोजन किस शहर में किया जाएगा? A. वारानसी B. कोलकाता C. पटना D. नासिक Answer D. नासिक Explanation P. प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी 12 जनवरी को महाराश्ट्रा के नासिक में 27 में राष्ट्रिय युवा महुत्सव का उद्धाटन करेंगे और देश के युवाँ को संबोधित करेंगे इस वर्ष राष्ट्रिय युवा दिवस कई सरकारी विभागों के सहयोग से पूरे भारत के जिलों में युवा मामलों के विभाग के सबी क्षेत्रिय संगठनों द्वारा मनाया जाएगा 12 जन्वरी 2024 को स्वामी विविकानन की जयनती है और इसे राष्ट्रिय युवा दिवस के रूप में मनाया जाता है आएटी मदरास का नया कैंपस किस देश में शुरू किया जाएगा A. नेपाल B. बांगलादेश C. श्रीलंका D. भुटान Answer C. श्रीलंका रूप में पेश किये गए बजट 2024 का हिस्सा था इससे पहले आएटी मदरास ने नवंबर 2023 में तंजानिया में अपना एक कैंपस शुरू किया था अगला प्राशन हाल ही में करनाटक उच्च न्यायाले ने किस बांध के पास खननन गति विधियों पर प्रतिबंद लगा दिया है A. हिमावती B. कृष्ण राजसागर C. लिंगन मिक्की D. तुन्गभद्रा Answer B. कृष्ण राजसागर Explanation करनाटक उच्च न्यायाले ने मांध्या जिले में कृष्ण राजसागर के आरेस बांध के 20 किलोमीटर के दायरे में सभी खननन गति विधियों पर प्रतिबंद लगा दिया केंद्रिय खननन और इंधन अनुसंधान संस्थान वर्तमान में बांध सुरक्षा सर्वेक्षन कर रहा है विशेशग्यों द्वारा अध्ययन पूरा होने तक सभी खनन गति विधियों पर प्रतिबंद रहेगा अगला प्राश्ट भारत के पहले डाक स्काई पाक का खिताब किस टाइगर रिजर्व को मिला है महराष्ट्रा का पेंच टाइगर रिजर्व भारत का पहला और इशिया का पाचवा डाक स्काई पाक वाला टाइगर रिजर्व बन गया है डाक स्काई पाक से रात्री आकाश की सुरक्षा करने और प्रकाश प्रदूशन को कम करने में मदद मिलती है अंतर राष्ट्रिय प्रकृती सनरक्षन संग, IUCN प्रकृती सनरक्षन और सनरक्षित क्षेत्रों में पारिस्थितिक को बनाय रखने के लिए प्राकृती कंधेरे को सनरक्षित करने के महत्व पर जोर देता है अगला प्राश्चन स्वच सर्वेक्षन 2023 में किन दो शहरों को सबसे स्वच गंगा शहर का आवार्ड मिला है A. कानपूर और प्रयागराज B. प्रयागराज और गाजीपुर C. वारानसी और कानपूर D. वारानसी और प्रयागराज Answer D. वारानसी और प्रयागराज Explanation उत्तर प्रदेश के वारानसी और प्रयागराज को सबसे स्वच गंगा शहर के रूप में चुना गया है Madhya प्रदेश में महो चावनी बोर्ड को सबसे स्वच चावनी शहर का पुरसकार मिला साल 2016 से स्वच भारत शहरी मिशन के तहट केंद्रिया आवास और शहरी मामलों के मंत्राले द्वारा आयोजित स्वच सर्वेक्षन शहरी स्वच हता और साफ सफाई पर दुनिया का सबसे बड़ा सर्वेक्षन है अगला प्राश्चन मुंबई को नवी मुंबई से जोड़ने वाला ये ब्रिज भारत के पूर्व प्रधानमंत्री स्वर्गिया अटल बिहारी वाजपेई के नाम पर अटल से तु रखा गया है अटल से तु 21.8 किलोमीटर लंबा है और इसमें 6 लेन है इस पूरे प्रोजेक्ट में 18,000 करोर रुप्य खर्च हुए है हाल ही में किस बैंक ने सम्मान रुपे क्रेडिट कार्ड लॉंच किया है A. Axis Bank B. State Bank of India C. Indescent Bank D. Punjab National Bank Answer C. Indescent Bank Explanation Indescent Bank ने हाल ही में National Payments Corporation of India N. PCI के साथ साजहदारी में UPI सुविधा से लेस Indescent Bank सम्मान रुपे क्रेडिट कार्ड लॉंच किया है ये कार्ड सरकारी क्षेत्र के कर्मचारियों के लिए लॉंच किया गया ये कार्ड अंगिनत फायदों के साथ लेस है ये अलग-अलग खर्चों पर Cashback, Complimentary Movie Ticket, Advance Cash पर शून्य शुल्क और IRCTC Lendin और इंदन खरीद पर सर्चाच से छूट दिलाने में सक्षम है अगला प्राशन नई PD के आकाश मिसाइल का सफल परीक्षन किया गया ये किस प्रकार की मारक मिसाइल है ए हवा से हवा, बी सता से हवा, सी हवा से सता, डी सता से सता, आंसर, बी सता से हवा Explanation, रक्षा अनुसंधान और विकास संगथन, DRDO, ने Odisa के तट पर एकी कृत परीक्षन रेंज, ITR, चांदीपुर से नई PD की आकाश मिसाइल का सफल परीक्षन किया ये टेस्टी बहुत कम उचाई पर हाई स्पीड वाले मानव रहित एर टार्गेट पर की गई, आकाश नई पीली की, सता से हवा, सर्फस टू ए, में मार करने वाली मिसाइल रक्षा प्रनाली है, अगला प्राशन स्वच्छता सर्वेक्षन दो हजार टेस में एक लाग से अधिकाबादी की कैटेगरी में सबसे स्वच शहर का पुरसकार किसे मिला स्वच्छता सर्वेक्षन दो हजार टेस में एक लाग से अधिकाबादी की श्रेली में इंदौर और सूरत को देश की सबसे स्वच शहर का पुरसकार मिला इन दौर को लगातार साथवी बार यह पुरसकार मिला है इसी कैटेगरी में नवी मुंबई को तीसरा स्थान मिला राष्टपती द्रौपदी मुर्मू ने नई दिल्ली के भारत मनपम में स्वच सर्वेक्षन दो हजार टेईस पुरसकार प्रदान किये अगला प्राश्ट जन्वरी दो हजार चोबीस में किस अतन्किवादी समूः ने समालिए में संयूक्त राष्ट के हलिकॉप्टर पर कब्जा कर लिया A. अलशबाब, B. तालिबान, C. बोको हराम, D. आइसाएस, आंसर, A. अलशबाब, एक्स्प्लिनेशन, 10 जनवरी 2024 को सुमालिया में अलशबाब लड़ाकों ने संयुक्त राष्ट के एक हेलिकॉप्टर पर कबजा कर लिया, हेलिकॉप्टर में तकनीकी खराबी आ गई, जिस भारतियो नौसेना का बहुराष्ट्रिय अभ्यास, मिलन, 24 का आयोजन कहां किया जाएगा? इससे पहले इस अभ्यास का ग्यारावा संसकरन फरवरी मार्च 22 में पूर्वी नौसेना कमान के तहट विशाखा पत्तनम में आयोजित किया गया था मिलन एक ग्विवार्शिक बहुराश्ट्रिय नौसेनिक अभ्यास है जो 1995 में लुक इस्ट पॉलिसी के तहट चार देशों इंडोनेशिया, सिंगापो, श्रीलिंका, थाइलेंड की भागीदारी के साथ शिरू हुआ था केंद्रिय आयुष मंत्री श्री सर्बानन सोनुवाल ने 12 जन्वरी को कहां क्षेत्रिय होम्योपेथी अनुसंधान संस्थान और एकीकृत आयुष कल्यान केंद्र के स्थाई परिसर की आधारशिला रखी A. गोहाटी, B. कोलकाता, C. शिलॉन, D. डिब्रूगर, आंसर, A. गोहाटी, एक्स्प्लेनेशन, क्षेत्रिय होम्योपेथी अनुसंधान संस्थान और एकीकृत आयुष कल्यान केंद्र के स्थाई परिसर की आधारशिला केंद्रिय आयुष मंत्री श्री सर्बानन अजारा, गोहाटी में रखी, इस परियोजना के लिए 53.89 करोर रुप्ये स्वीकृत किये गए हैं। मलकानगिरी में नए हवाई अड़े का उधगातन किया। 233 एकर क्षेत्र में फैला हवाई अड़ा गौडा गुडा पंचायत क्षेत्र के कटल गुडा में स्थित है। इसे 70 करोर रुप्ये की लागत से विक्सित किया गया है और इसका रनवे 1620 मीटर लंबा और 30 मीटर पहले चरण में 9 सीटर वाले विमानों के इस हवाई अड़े से संचालित होने की संभावना है। अगला प्राशन। की शुरुआत की। कुल मिला कर 24 कॉलेजों को इस मिशन के तहट लिया गया है और प्रतेक महावी द्यालय में 2.5 करोर रुप्ये की लागत से सुविधाय विक्सित की जाएंगी। अगला प्राशन। अगला प्राशन। संसद का बजट सत्र इस महीने की किस तारीक से शुरू हो रहा है? A. 28 जन्वरी B. 29 जन्वरी C. 30 जन्वरी D. 31 जन्वरी Answer D. 31 जन्वरी Explanation संसद का बजट सत्र इस महीने की 31 जन्वरी 2024 को शुरू हो रहा है वितमंत्री निर्मला सीतारमन एक फर्वरी को अंतरम बजट पेश करेगी सत्र की शुरूआत संसद के दोनों सदनों की सयुक्त बैठक में राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू के संबोधन से होगी इस सत्र के 9 फर्वरी तक चलने की उम्मीद है हाल ही में जारी हैंले पासपोर्ट इंडेक्स 2024 में भारतिय पासपोर्ट कौन से स्थान पर रहा है A. 55. B. 80. C. 98. D. 121. Answer. B. 80. Explanation हैंले पासपोर्ट इंडेक्स 2024 की रैंकिंग में भारत असीवे नंबर पर पहुंच गया भारत का पासपोर्ट रखने वाले लोग वीजा फ्री बासट देशों जैसे थाइलेंड, मलेशिया और इंडोनेशिया आधी देश शामिल हैं में यात्रा कर सकते हैं टॉप रैंकिंग में जापान, सिंगापो, जर्मनी, इटली, फ्रांस, स्पेन के पासपोर्ट शामिल हैं। इन देशों के पासपोर्ट धारक 194 देशों में वीजा फ्री यात्रा कर सकते हैं। अगला प्राश्ट्र प्रधानमंत्री जनजाती आदिवासी न्याय महाभिया पीएम जन्मन के लाभार्थी कौन हैं? के सामाजिक आर्थिक कल्यान के लिए पीएम जन्मन पहल पिछले साल नवंबर में शुरू की गई थी। अगला प्राश्ट्र 14 जन्मरी 2024 को रानी मार्गरेट द्वितिय के बाद देनमार्क के नए राजा के रूप में कौन नी युक्त हुआ? के किस शहर में किया गया? अगला प्राश्न विक्सित सिक्यो एंट्टू एंड मोबाइल एको सिस्टम है जिसका विकास 5G टेकनोलोजी पर किया गया है 75 वे एमी अवार्ड में सर्वश्वेश्ट ड्रामा सीरीज का खिताब किसने जीता A. The White Lords B. Jury Duty C. Succession D. The Beer Answer C. Succession Explanation 75 वे एमी अवार्ड की घोशना कर दी गई है The Beer और Succession प्रत्य एक ने 6 पुरसकारों पर कबजा किया The Beer को सर्वश्वेश्ट कॉमेडी का खिताब दिया गया Road Rage ड्रामा Beef ने सर्वश्वेश्वेश्ट Limited Edition का अवार्ड अपने नाम किया वही सर्वश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश्वेश पिछले चार साल में ये तीसरी बार है जब मेसी को यह अवर्ड मिला है। स्पेन और बासिलोना की स्ट्राइकर एटाना बोनमती को सर्वश्रेष्ट फीफा महिला खिलाडी का पुरस्कार दिया गया। अगला प्रश्न मकर संक्रांती, पोनगल, उत्तरायन और माग बिहु त्योहारों का क्या महत्व है? A. ग्रीश मृतु का अंत B. मानसून की शुरुआत C. सर्दी की समाप्ती और लंबे दिनों की शुरुआत D. वसंत का उत्सव Answer C. सर्दी की समाप्ती और लंबे दिनों की शुरुआत Explanation वसल की त्योहार, मकर संक्रांती, पोनगल, उत्तरायन और माग बिहु 15 जुलाई 2024 को देश के विभिन हिस्सों में मनाए गए ये त्योहार सर्देओं के आंत और लंबे दिनों की शुरुआत का प्रतीक हैं अगला प्राश्न विश्वार्थिक मंच की 54 वार्शिक बैठक कहा हो रही है? A. टोक्यो, जापान B. दावोस, स्विद्जलेंड C. न्युजॉर्क, यूइस डी, पेरिस, फ्रांस, आंसर, बी, दावोस, स्विद्जलेंड एक्स्प्लेनेशन, विश्वार्थिक मंच की 54 वी वार्षिक बैठक 15 जन्वरी 2024 को स्विद्जलेंड के दावोस में शुरू हो गई है इस सम्मेलन का विश्यक, पुनर निर्मान ट्रस्ट है, जो नई प्रोध्योगी की ओद्वारा प्रस्तुत अफसरों की खोज और निर्ने लेने और वैश्विक साजेदारी पर उनके प्रभाव पर केंद्रित है अगला प्राश्न प्रसिद शास्त्रिय गाई का प्रभा आत्रे किस घराने से थी, जिनका हाल ही में निधन हो गया ए, रामपूर घराना, बी, वालियर घराना, सी, पतियाला घराना, डी, किराना घराना, आंसर, डी, किराना घराना, एक्स्प्लिनेशन प्रख्यात शास्त्रिय गाईका और पद्म विभूशन अवोर्ड से सम्मानित प्रभा आत्रे का 92 वर्ष की आयू में निधन हो गया। प्रभा आत्रे हिंदुस्तानी शास्त्रिय संगीत के किराना घराने से जुली थी। वर्ष 1991 में उन्हें संगीत नाटक अकादमी पुरसकार से सम्मानित किया गया था साथ ही उन्हें पद्म श्री, पद्म भूशन, राष्ट्रिय कालिदास पुरसकार और टैगोर अकादमी रत्न पुरसकार से भी सम्मानित किया गया था। नीति आयोग के अनुसार पिछले 9 वर्षों में भारक ने गरीबी दर में कितनी गिरावत दर्ज की गई है? A. 29 प्रतिशत से लगभग 11 प्रतिशत B. 20 प्रतिशत से लगभग 15 प्रतिशत C. 27 प्रतिशत से लगभग 9 प्रतिशत D. 25 प्रतिशत से लगभग 17 प्रतिशत Answer A. 29 प्रतिशत से लगभग 11 प्रतिशत Explanation नीती आयोग के अनुसार पिछली 9 वर्षों में भारत की गरीबी दर 29 प्रतिशत से घटकर लगभग 11 प्रतिशत हो बई है इस अबधी में भारत में लगभग 25 करोड लोगों ने खुद को गरीबी से बाहर निकाला है वर्टमान में भारत में नीती आयोग के मुख्य कार्यकारी अधिकारी CEO की रूप में B. V. R. सुब्रा मन्यम कार्यरत है अगला प्राश्ट्न यूक्रेन पर वैश्विक शांती शिखर सम्मेलन की मेजबानी कौन सा देश करेगा A. USA B. Japan C. Switzerland D. France Answer C. Switzerland एक्स्प्लेनेशन यूक्रेन पर एक वैश्विक शांती शिखर सम्मेलन यूक्रेन के राश्ट्रपती व्लादिमीर जेलेंस्की के अनुरोध पर स्विच्जिलेंड में आयोजन किया जाएगा जिसका उदेश्य 2022 में यूक्रेन में रूस की घुसपैट से उत्पन संगर्ष को हल करना है गौर तलब है कि रूस ने 24 फरवरी 2022 को यूक्रेन में अपनी सेना भेजी थी तब से दोनों देशों के बीच संगर्ष जारी है अगला प्रश्ण ग्लोबल फायर पावर रैंकिंग में दुनिया की सबसे शक्तिशाली सेनाओ में भारत की रैंक क्या है हाल ही में ग्लोबल फायर पावर ने सेन्यक शम्ता के आधार पर दुनिया के देशों की एक रैंकिंग जारी की है दुनिया की सबसे ताकतवर सेनाओ में अमेरिका पहले रूस दूसरे और चीन तीसरे स्थान पर है इस रैंकिंग में भारत को चौथा स्थान दिया गया है इस रैंकिंग में दुनिया के 145 देशों को शामिल किया गया है पढ़ोसी देश पाकिस्तन नौवे स्थान पर है इस रैंकिंग में सेन्यक शम्ता का आंकलन करने वाले 60 factors को शामिल किया गया है अगला प्राश्टन विश्वनाथन आनंद को पीछे छोड़ते हुए भारत के नंबर एक शत्रंच खिलाडी कौन बने है A. रमेश बाबु प्रग्नानंद B. विधित गुजराती C. पैंटाला हरिकृष्णा D. गुकेश D. आंसर A. रमेश बाबु प्रग्नानंद Explanation भारतिय युवा शत्रंच खिलाडी रमेश बाबु प्रग्नानंद ने नीदरलेंड में आयोजित Tata Steel Masters में विश्व शत्रंच चैंपियन डिंगलिरें को हरा दिया है इस जीत के साथ प्रग्नानंद विश्वनाथन आननंद के बाद मौझूदा चैंपियन को हराने वाले दूसरे भारतिये बन गए वो लाइव रेटिंग के मामले में आननंद को पचार कर भारत के नए नंबर एक शत्रंच खिलाडी भी बन गए है अगला प्राशन असम राज्य के सर्वोच सम्मान असम वैभव से किसे सम्मानित किया जाएगा ए रगुराम राजन बी रंजन गोगोई सी रतन टाटा डी अमित शाह आंसर बी रंजन गोगोई एक्स्प्लिनेशन असम के मुख्यमंत्री हेमंद बिस्व सर्मा ने हाल ही में घोशना की है कि पूर्व चीफ जस्टिस ओफ इंडिया सी जे आई और राज्य सभास सांसाद रंजन गोगोई को असम वैभव पुरसकार से सम्मानित किया जाएगा असम वैभव राज्य का सर्वोचनागरिक सम्मान है सी जे आई रंजन गोगोई की अध्यक्षता वाली पांच जजों की बैंच ने साल 2019 में अयोध्या राम मंदिर पर हमने नए दिया था भारत की पहली सौर उर्जा से चलने वाली नाव का संचालन किस नदी में किया जाएगा इस नाव सेवा के संचालन की रूपरे खा उत्तर प्रदेश नवीन एवं नवीकरन्य उर्जा एजेंसी UPN EDA द्वारा तयार की गई है अगला प्राश्ण महाराष्ट्रा सरकार ने राज्जे के पहले Green Ammonia Plant के लिए किस के साथ समझोता किया है A. Inox Air Products B. Chumble Fertilizers and Chemicals Limited C. Tata Chemicals Limited D. Inox Air Products Answer A. Inox Air Products Explanation महाराष्ट्रा सरकार ने 5 लाख MTPA की क्षमता के साथ राज्जे के पहले Green Ammonia Plant के लिए Inox Air Products के साथ एक समझोता किया है इस प्रोजेक्ट पर कुल 3 बिलियन अमेरिकी डॉलर खर्च किये जाएंगे इस प्लान्ट में Green Liquid Ammonia का उत्पादन किया जाएगा अगला प्राश्ण उप्राष्ट्रपती जग्दीत धन्खर ने शांती के लिए एश्याई बौद सम्मिलन की बारहवी महासभा का उत्गाटन नई दिल्ली में किया इस दो दिवसिय बारहवी महासभा का उत्गाटन 17 जन्वरी को किया गया खंबो लामा समागिन गोंबो जोव के अनुरोग पर साल 1979 में इसकी शुरुआत की गई थी अगला प्राश्ण जन्वरी 2024 में विंग्स इंडिया 2024 कार्यक्रम कहां आयोजित हुआ A. मुंबई हवाई अड़े B. सफदर जंद हवाई अड़ा नई दिल्ली C. बेगम पेट हवाई अड़ा हाइदराबाद D. पालम हवाई अड़ा नई दिल्ली आंसर C. बेगम पेट हवाई अड़ा हाइदराबाद C. केंद्रियन आगरिक उड़ेन मंत्री जोतिरादित्या अड़ा अड़ा ने 18 जनवरी 2024 को हवाई अड़ाबाद के बेगम पेट हवाई अड़े पर एशिया के सबसे बड़े विमानन एक्सपो Wings इंडिया 2024 का उदघाटन किया इस कार्यक्रम में 106 देशों के 1500 प्रतीनिधी और 5000 व्यापारिक आगंतुक शामिल हो रहे है जो Aerospace Engineer Airlines हवायद दा एजेंसियों से जुड़े हुए है अगला प्राश्न अयोध्या के राम मंदिर को समर्पित समारग डाक्टिक्तों की एक सीरीज किसने लॉंच की एक सीरीज और दुनिया भर के टिक्टों वाली एक पुस्तक जारी की छे हलग अलग डिजाइन के साथ ये टिकट श्री राम जन्मभूमी मंदिर के सार को दर्शाते है गौर तलब है कि एयोध्या में राम मंदिर के प्रान प्रतिष्था का कार्यक्रम 22 जन्मभूमी को समपन होगा डॉक्टर बियारम बेदकर की 125 फीट उजी कांसे प्रतिमा का उध्धाटन किस राज्य में किया गया ए उत्तर प्रदेश बी बिहार राजस्थान डी आंध्रप्रदेश आंसर डी आंध्रप्रदेश एक्स्प्लिनेशन आंध्रप्रदेश में मुख्यमंत्री वायस जगन मोहन रेड़ी विजेवाड़ा के स्वराज मैदान में डॉक्टर बी आरंबेदकर की 125 फीट उची कांसे प्रतिमा का उद्घाटन किया इस प्रतिमा को सामाजिक न्याय की प्रतिमा का नाम दिया गया है और यह डॉक्टर बी आरंबेदकर के योगदान को याद करने के लिए लगाई गई है अगला प्राश्ट्न महतारी वंदना योजना हाल ही में किस राज्य सरकार द्वारा शुरू की गई इसके तहत महिलाओं को हर महीने 1000 रुप्य कुल 12,000 रुप्य की वारशिक वित्तिय सहायता प्रदान की जाएगी इस योजना का लाब उठाने के लिए आवेदक को चत्तीसगर का निवासी होना जरूरी है ये योजना मध्य प्रदेश सरकार की लाडली बहना योजना से प्रेरित मानी जा रही है अगला प्राश्ट्न इरान और पाकिस्तान के बीच हालिया तनाव का मुख्य कारण क्या है? गौर तलब है कि दोनों देश 900 किलोमीटर की अस्थिर सीमा साजा करते हैं जिसके एक तरफ पाकिस्तान का बलूचिस्तान प्रांथ और दूसरी तरफ इरान का सिस्तान और बलूचिस्तान प्रांथ है दोनों देशों का बलूच शेत्र में आतनकवादियों से लड़ने का इतिहास रहा है हालिया घडनाकरम में इरान ने पाकिस्तान पर इरानी धर्ती पर हमलों के लिए जिम्मेदार सुननी आतनकवादी समूझ जैशल अदल को पनाह देने का आरोप लगाया पाकिस्तान ने इसी तरह के दावों के साथ जवाबी कार्रवाई की और अपनी सीमाओं के भीतर बलूच अलगाववादियों के लिए इरानी समर्थन की ओर इशारा किया अगला प्राश्चन विक्सित भारत संकल प्यात्रा का प्राथमिक उद्देश्य क्या है ए परेटन को बढ़ावा देना बी सांस्कृतिक उत्सवों का आयोजन करना सी जाग्रूकता पैदा करना और विकास एवं कल्यांकारी योजनाओं में जनता की भागीदारी सुनिश्चित करना डी राजनीतिक रेलिया आयोजित करने के लिए आंसर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा 15 नवंबर को जारकन के खूटी से विकसित भारत संकल्प यात्रा को हरी जंडी दिखा कर रवाना किया गया इस यात्रा का उद्देश विभिन कल्यानकारी योजनाओं के बारे में नागरिकों के बीच जागरूकता पैदा करना और योजनाओं के शत प्रतिशत संत्रिप्ती के लिए जनभागीदारी की भावना में उनकी भागीदारी को सुनिश्चित करना है ये भारत सरकार की अब तक की सबसे बड़ी आउट्रीच पहल है ये पहल 25 जनवरी 2024 तक देश भर में 2.60 लाख ग्राम पंचायतों और 4000 से अधिक शहरी स्थानिय निकायों को कवा करेगी अगला प्राश्ण Forbes की हाल की रिपोर्ट के अनुसार दुनिया की सबसे मजबूत करेंसी कौन सी है? A. भहरीनी दीनार B. कुवेती दीनार C. U.S. डॉलर D. यूरो Answer B. कुवेती दीनार Explanation Forbes की हाल की रिपोर्ट के अनुसार दुनिया में कुवेती दीनार सबसे ताकतवर करेंसी है बहरीन की करेंसी, बहरीनी दीनार, दूसरे और ओमान की करेंसी, ओमानी रियाल, तीसरे स्थान पर है वही दुनिया की दूसरी सबसे अधिक कारोबार वाली मुद्रा, यूरो, लिस्ट में नौवे स्थान और यूएस डॉलर दसवे स्थान पर है इस रिपोर्ट के अनुसार सैयुक्त राष्ट्र वर्तमान में 180 मुद्राओं को लीगल टेंडर के रूप में मान्यता देता है गंतंत्र दिवस समारों के हिस्से के रूप में भारत पर्व 2024 कहां योजित किया जाएगा अगला प्राश्ट्न शिक्षा मंत्रा ले द्वारा घोशित नए दिशानिर देशों के अनुसार कोई भी कोचिंग केंडर सनातक से कम योग्यता प्राप्ट ट्यूटिस को नियुक्त नहीं करेगा अभिभावकों या छात्रों को कोचिंग केंडर में नमानकन कराने के लिए भ्रामक वादे या रैन कत्वा अच्छे इंकी की गारंटी नहीं देगा 16 वर्ष से कमायू के छात्र का नमानकन नहीं करेगा या छात्र का नमानकन माध्यमिक स्कूल परीक्षा के बाद ही किया जाना चाहिए चात्रों से अत्यदिक फीस वसुली, तनाव के चलते आत्महत्या, आग और अन्य दुरभटनाओं के कारण जान जाने की घटनाओं को ध्यान में रखते हुए ये दिशान देश जारी किये गए हैं अगला प्राश्न प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने महाराश्ट्रा के सोलापूर में लगभग 2000 करोर रूखी एट अमरूत काया कल्प और शहरी परिवर्तन के लिए अटल मिशन परियोजनाओं की आधार शिला रखी उन्होंने कार्यक्रम के दोरान महाराश्ट्रा में पी-म स्वनिधी के 10,000 लाभार्थियों को पहली और दूसरी किस्त के वित्रंगी भी शुरुआत की अगला प्राश्न केंद सरकार ने केरल में क्रित्रिम रीफ ऑकायों की स्थापना के लिए कितने करोल रुपय आवंटित किये है A. 102 करोड B. 202 करोड C. 302 करोड D. 402 करोड Force C. 302 करोड Explanation केंद्रिय मंत्री परशोतम रुपाला ने केरल के विजिंजम में मचली पकड़ने वाले गावों के तटों पर कृत्रिम रीफ, आर्टिफीशल रीफ एकायों की स्थापना के लिए 302 करोर रुप्य आवंटित किये जाने की घोशना की है ये योजना केंद्र सरकार की प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना, PMMSY और राज्य मत्स्य पालन विभाग के तहट शुरू की गई है इस इस्थाई मत्स्य पालन और आजीविका को बढ़ावा देने के लिए शुरू की गई है अगला प्राशन खिलो इंडिया यूथ गैम्स 2024 की मेजबानी कौन सा राज्य कर रहा है ए तमिलनाडू, बी पंजाब, सी महराष्ट्रा, डी करनाटक, आंसर, ए तमिलनाडू, एक्स्प्लिनेशन खिलो इंडिया यूथ गैम्स के आईवाईजी 2024 का छठा संसकरन 19 जन्वरी 2024 को शुरू हुआ और 31 जन्वरी 2024 को समाप्त होगा इस वर्ष का के आईवाईजी तमिलनाडू राज्य के चार शहरों, चैनने, कोयमबटूर, मदुरव और त्रिची में आयोजित किया जा रहा है जाती जंगन्ना शुरू करने वाला दूसरा राज्य कौन है बिहार के बाद आंध्रप्रदेश जातिगत जंगन्ना कराने वाला दूसरा राज्य बन गया है सुचना एवं जंसंपर्क मंत्री सी श्री निवास वेनुको पाल क्रिष्ण ने बताया कि जंगन्ना का पहला चरण 19 जन्वरी से 28 जन्वरी तक 10 दिनों के लिए चलाया जाएगा सरकार ने जंगन्ना को 15 फरवरी तक पूरी करने का लक्ष रखा है अगला प्राश्न जापानी अंतरिक श्यान मून स्नाइपर चंद्रमा पर उतरा जिससे जापान चंद्रमा की सतह तक पहुँचने वाला कौन सा देश बन गया जापान का अंतरिक श्यान मून स्नाइपर चंद्रमा पर उतर गया है इसके साथ ही जापान चांद पर सफलता पूर्वक स्पेस्क्राफ्ट भेजने वाला पांचवा देश बंग गया है इससे पहले भारत, रूस, अमेरिका और चीन ही चांद पर पहुंचने में काम्याब हो सके है मून स्नाइपर को जापान की JAXA, NASA और European Agency ने मिलकर तयार किया था इसे पिछले साल सितंबर में जापान के तांगेशिमा स्पेस सेंटर के योशीनोबू कॉम्पलेक्स से लॉंच किया गया था इस मिशन में 831 करोर रुप्ये से अधिक का खर्चा आया है अगला प्राशन किसने भारत से परे देशों में UPI का विस्तार करने के लिए NPCI International के साथ एक समझोता ग्यापन पर हस्ताख शर किये हैं अगला प्राशन प्रधान मंत्री राष्ट्री अबाल पुरसकार 2024 के लिए कितने बच्चों का चैन किया गया है प्रधान मंत्री राष्ट्री अबाल पुरसकार 2024 PMRBP की भोशना शुक्रवार 19 जन्वरी को हुई ये पुरसकार असाधारन योग्यताओं और उत्कृष्ट उपलब्दियों के लिए बच्चों को दिया जाता है इसने देश की सभी क्षेत्रों से 19 बच्चों का चैन किया गया समुद्री अभ्यास अयोत्या भारत और किस देश की नौसेना के बीच आयोजित किया जाता है ए थाइलेंड, बी वियतनाम, सी फ्रांस, डी जापान, आंसर, ए थाइलेंड, एक्स्प्लिनेशन हाल ही में, भारतिय नौसेना और रोयल थाई नेवी के बीच पहला द्विपक्षिय समुद्री अभ्यास अयोत्या का आयोजन किया गया ये भारत और थाइलेंड के बीच एक द्विपक्षिय अभ्यास है इस नौसेना एक्सरसाइज में स्वदेश निर्मिद भार्तिय नौसेना के जहाज कुलिश और आयनल स्यू चपन ने भाग लिया अगला प्राश्ण हाल ही में भार्तिय नौसेना ने अपने किस जहाज को सेवा मुक्त किया A. खंडेरी B. चीता C. विला D. करंज Answer B. चीता Explanation हाल ही में भार्तिय नौसेना के जहाज चीता गुलदार और कुम्भीर को चार दशकों की शांदार सेवा के बाद सेवा मुक्त कर दिया गया है D. कमिशनिंग कार्यक्रम पोर्ट ब्लेयर में आयोजित किया गया और तीन जहाजों के राष्ट्रियत ध्वज, नौसेना पताका और D. कमिशनिंग पैनेंस को आखिरी बार उतारा गया चीता गुलदार और कुम्भीर को पोलेंट के दिनिया शिप्यार में तैयार किया गया था इन जहाजों को क्रमशह 1984, 1985 और 1986 में भारतिय नौसेना में शामिल किया गया था अगला प्राष्ण एन एम शिखर सम्मेलन का कौन सा संसकरन 19 जन्वरी 2024 को युगांडा के कमपाला में शुरू हुआ A. सत्रावा B. अथारावा C. उन्नीसवा D. ब. स्वा Answer C. उन्नीसवा Explanation गुटनर पेक्ष आंदोलन N. एम का उन्नीसवा शिखर सम्मेलन 19 जन्वरी 2024 को युगांडा के कमपाला में शुरू हुआ विदेश मंत्री ड. एस जेशनकर भारतिय प्रतिनिदिमंदल का नेत्रित्व कर रहे है साजा वैश्विक समृद्धी के लिए सहयोग को गहरा करना विशय के तहट दो दिवसी अशिखर सम्मेलन 120 से अधिक विकास शीर देशों को एक साथ लाता है जो इतिहास में एक महत्वपूर्ण का प्रतीक है अगला प्राशन गुजरात में किस थान पर 800 इसापूर की मानव बस्ती के अवशेश पाए गए है एप और बंदर, बी सूरत, सी राजकोट, डी वर्णगर, आंसर, डी वर्णगर, एक्स्प्लेनेशन गुजरात के वर्णगर में करीब 2800 साल पुरानी मानव बस्ती के अवशेश मिले है यह आएटी खड़कपुर, भारतिय पुरातत्व सर्वेक्षन, एसाई, भौतिक अनुसंधान प्रयोगशाला, जे न्यू और डेक्कन कॉलेज द्वारा आयोजित किया गया था साक्षे से पता चलता है कि मानव बस्ती उत्तर वैदिक, पूर्व बौध महाजन पदों या कुलीन तंत गनराजियों के समकालीन थी गंबीर जलवायू परिवर्तन, जैसे सूखा, विभिन राजियों के उत्थान और पतन में एक प्रमुक कारक थे मध्य एशिया से बार-बार होने वाले आक्रमन भी विभिन नसामराज्य के पतन का एक कारण थे अगला प्रशन भारत का पहला केंडर वितपोशित गाय अभ्यारन कहां बनाया जाएगा भारत का पहला केंद्र वितपोशित गाय अभ्यारण्य उत्तर प्रदेश के मुझफर नगर जिले में जनवरी 2024 के अंतक बन जाएगा यह अभ्यारण्य मुझफर नगर जिले के पुरकाजी ब्लॉक के अंतरगत तुगलिपूर कमहिरा गाउं में स्थित है अभ्यारण्य को राष्ट्रिय गोकुल मिशन आर जियम से मिले 64 करोड रुपे के वितपोशन के साथ बनाया गया है संयुक्त राष्ट्र महासभा के 78 वे सत्र के अध्यक्ष कौन है A. डेनिस फ्रांसिस B. जो बिडेन C. एंटोनियो गुटेरेस D. नरेंद्र मोदी A. डेनिस फ्रांसिस Explanation संयुक्त राष्ट्र महासभा के 78 वे सत्र के अध्यक्ष डेनिस फ्रांसिस 22 जनवरी 2024 को भारत की 5 दिवसिय यात्रा पर नई दिल्ली पहुँचे विदेश मंत्राले ने कहा है कि उनकी यात्रा भारत संयुक्त राष्ट संबंधों को मजबूत बनाने और भारत की प्राथमिक ताउं तथा वैश्विक चुनोतियों के बारे में विचारों के आदान प्रदान का अवसर है अगला प्राश्न भारत के मान सिंग ने हौंग कॉंग में एश्याए मेराथन चेंपियंशिप दो हजार चुनोतियों को प्राश्न अगला प्राश्न प्रदानमंत्री द्वारा शुरू की गई इस योजना का उद्देश गरीब और मध्यम वर्क के व्यक्तियों को रूफटॉप सोलर प्रोग्राम के तहट शामिल करना है साथ ही इसका उद्देश उर्जाक शेत्र में आत्मनिर भरता लाना है अगला प्राश्न सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरसकार 2024 संस्थागत श्रेनी में किसे प्रदान किया गया? आ, केंद्रियः रिजर्व पुलिस बल ब, केंद्रियो औध्योगिक सुरक्षा बल अ, किनेशनल कोस्ट गाड आंसर उत्तर प्रदेश के साथ पेराशूट फील्ड पुरसकार के लिए चुना गया है अगला प्राश्न बेडमिंटन में हाल ही में इंडिया ओपन दो हजार चौबीस महिला एकल टाइटल किसने जीता चीनी ताइपे की दिगगज बेडमिंटन खिलारी ताइटजू यंग ने शांदार खेल का प्रदर्शन करते हुए इंडिया ओपन दो हजार चौबीस महिला एकल का खिताब जीत लिया ताइटजू यंग ने फाइनल में चीन की चेन यूफेई को माद दी इंडिया ओपन दो हजार चौबीस का फाइनल नई दिल्ली के केडी जाधव इंडो हॉल में खेला गया करपूरी थाकुर को मरनोपरांद भारत के सर्वोचन आगरिक सम्मान भारत रतन से सम्मानित किया गया वे किस राज्य से थे? अगला प्रश्न पराकरम दिवस का क्या महत्व है? ए यह नेताजी सुभाष चंद्रबोस का जनम दिन है बी यह महात्मा गांधी की पुन्यतिती है सी यह महाराना प्रताप का जनम दिन है डी यह भगत सिंग का जनम दिन है आंसर ए ये नेताजी सुभाष चंद्र बोस का जनम दिन है एक्स्प्लेनेशन 23 जन्वरी 2024 को भारत ने देश के स्वतंतरता संग्राम में सबसे प्रमुक शेक्सियतों में से एक नेताजी सुभाष चंद्र बोस की 127 वी जहनती मनाई बोस की अदम्य भावना और भारत की स्वतंतरता में उनके अमूल्य योगदान का सम्मान करने के लिए इस दिन को पराकरम दिवस या साहस दिवस के रूप में मनाया जाता है अगला प्राश्न अखिल भारतिय अभियान हमारा सम्मान का उद्गाटन किसने किया ए राजनात सिंग, बी अमित शाह, सी जगदीब धंखर, डी एस जेशनकर, आंसर, सी जगदीब धंखर, एक्स्प्रेनेशन उप्राश्ट्रपती जगदीब धंखर ने भारत के गंतंत्र के 75-वे वर्ष के उपलक्षय में अखिल भारतिय अभियान, हमारा सम्मान, का उद्गाटन किया एक साल तक चलने वाले इस अभियान की शुरुआत डॉक्टर, अमबेटकर इंटनेशनल सेंटर से हुई यह अभियान न्याए विभाग, विधी एवं न्याए मंत्राले द्वारा चलाया जा रहा है, इसके साथ ही कानूनी सलाह के लिए एक एकी कृत कानूनी इंटरफेस प्रदान करने है तू, न्याए से तू, कभी शुभारंब किया गया, अगला प्राश्ण कौप की खोज और खनन परियोजनाओं के लिए भारतिय प्रतिनिधिमंडल किस देश की आत्रा पर जाएगा? A. चिली B. अर्जेंटीना C. केनिया D. जांबिया Answer D. जांबिया Explanation खान मंत्राले ने अफ्रीकी देश में संभावित कौप की खोज और खनन परियोजनाओं को आगे बढ़ाने के लिए अफ्रीकी देश जांबिया में एक भारतिय उध्योग प्रतिनिधिमंडल भेजने का निर्ने लिया है दक्षन अमेरिकी देश चिली दुनिया में शीर श्तामबा उत्पादक देश है अगला प्राश्न उत्तर प्रदेश सरकार किसे उत्तर प्रदेश गौरव सम्मान से सम्मानित करेगी A. अरुन योगी राज B. डॉक्टर रितु करिधल श्री वास्तव C. नवीन तिवारी D. B. और C. तो नो आंसर D. B. और C. तो नो एक्स्प्लिनेशन उत्तर प्रदेश सरकार उत्तर प्रदेश दिवस के अवसर पर चंद्रायान मिशन में महत्वपूल भूमिका निभाने वाली प्रख्यात वैज्यानिक डॉक्टर रितु करिधल श्रिवास्तव और कानपूर के जाने माने उद्यमी नवीन तिवारी को उत्तर प्रदेश गौरव सम्मान से सम्मानित करेगी हल्वा समारोह निमनलिखित में से किस घटना से संबंदित है A. स्वतंत्रता दिवस समारोह B. बजग तयार करने की प्रक्रिया C. गंतंत्रत दिवस समारोह D. राश्ट्रिय महिला दिवस Answer B. बजग तयार करने की प्रक्रिया Explanation अंतरम केंद्रिय बजट 2024 के लिए बजट तैयारी प्रक्रिया के अंतिम चरन को चिनित करने वाला हल्वा समारो 24 जन्वरी 2024 को नौर्थ ब्लॉक में हुआ अगला प्राश्ट्न इसका निर्मान श्री खोडल्धाम ट्रस्ट राजकोट की ओर से किया जा रहा है इससे पहले PM मोदी ने अस्पताल के शिलान्या समारोव को वर्च्वली संबोधित किया था अगला प्राश्न जन्वरी दो हजार चौबीस में भारतिय वायू सेना के साथ अभ्यास देजर्ट नाइट में किन देशों ने भाग लिया A. फ्रांस और चीन B. फ्रांस और अमेरिका C. फ्रांस और सहयुक्त अरब अमिरात D. USA और UA Answer C. फ्रांस और सहयुक्त अरब अमिरात Explanation भारतिय वायू सेना ने 23 जन्वरी दो हजार चौबीस को अरब सागर के ऊपर फ्रांसी सी वायू और अंतरिक्ष बल और सहयुक्त अरब अमिरात वायू सेना के साथ अभ्यास D. जर्ट नाइट का आयोजन किया अगला प्राश्च्ट सत्र 2022 माइनस 23 के लिए BCCI अवोर्ड 2024 में पॉली उमर्ग अवोर्ड किसने जीता इस बार या अवोर्ड फंक्षिन को हाइदराबाद में आयोजित किया गया सर्वश्रेश्ट अंतराश्ट्रिय क्रिकेटर पुरुष के लिए दिया जाने वाला पॉली उमर्ग अवोर्ड शुब मन्गिल 2022-23 जर्प्रीद बुमराः 2021-22 रिवी चिंदरन अश्विन 2020-21 मोहम्मद शमी 2019-20 ने जीता यह अवोर्ड शोर चार साल बाद आयोजित किया गया पिछली बार इसका आयोजिन साल 2019 में किया गया था अगला प्रश्न इस वर्ष गंतंत्र दिवस समारोह के मुख्य आतिती कौन है इस साल गंतंत्र दिवस समारोह में मुख्य आतिती के रूप में फ्रांसीसी राश्ट्रपती इमेनुईल मैक्रोन करतव्यपत पर गंतंत्र दिवस समारोह में शामिल हो रहे है ये चछठा अफसर है जब किसी फ्रांसीसी नेता को मुख्यातिती के तौर पर आमंत्रित किया गया है गौर तलब है कि भारत इस वर्ष अपना 75 गंतंत्र दिवस मना रहा है पिछले साल मिस्र के राश्ट्रपती अबदेल फता हल सीसी मुख्यातिती के रूप में शामिल हुए थे इस वर्ष गंतंत्र दिवस पर केंद्र सरकार कितने लोगों को जीवन रक्षा पदकों से सम्मानित करेगी A. 11, B. 21, C. 31, D. 41, Answer C. 31 Explanation इस वर्ष के गंतंत्र दिवस पर केंद्र सरकार 31 लोगों को जीवन रक्षा पदक से सम्मानित करेगी इन में से 3 लोगों को मरनो परांत ये पुरसकार प्रदान किया जा रहा है ग्रेह मंत्राले के अनुसार इन अवोर्ड्स में 3 को सर्वुत्तम जीवन रक्षा पदक, 7 को उत्तम जीवन रक्षा पदक और 21 व्यक्तियों को जीवन रक्षा पदक से सम्मानित किया जाएगा अगला प्राश्ण राश्ट्रिय मद्दाता दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है ये दिवस लोक्तांत्रिक समाज में प्रत्येक वोट के महत्व को बताता है ये दिवस चुनाव आयोग की स्थापना की 61 वर्ष गांट के अफसर पर 25 जन्वरी 2011 को पहली बार मनाया गया था साल दो हजार चौबीस में राश्ट्रिय मद्दाता दिवस का थीम नथिंग लाइक वोटिंग आयी वोट फॉट फॉशो है अगला प्राश्ण किसने कोशल विकास और उद्यमिता मंत्राले की नई बिल्दिंग कोशल भवन का उद्धाटन किया भारत की राश्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू ने नई दिल्ली में कोशल विकास और उद्यमिता मंत्राले की एक नई बिल्दिंग कोशल भवन का उद्धाटन किया यह नई बिल्दिंग अत्यादुनेक बुनियादी धाचे से सुसज्जित है इस अफसर पर केंद्रिय शिक्षा, कोशल विकास और उद्यमिता मंत्री धर्मेंद्र प्रधान भी मौजूद थे अगला प्राश्ट्न केंद्रिय कैबिनेट ने हाल ही में सूचना प्रध्योगी की क्षेत्र में सहयोग के लिए खाड़ी देश ओमान के साथ हुए एक सहमती पत्र, M.O.U. पर हुए हस्ताक्षर को मंजूरी दी है यह M.O.U. तीन साल की अवधी के लिए किया गया है इसके तहट G2G और B2B दोनों ही तरह के द्विपक्षिय सहयोग बढ़ाया जाएगा अगला प्राश्ट्न किस भारतिय कंपनी को अमेरिकी स्वास्थे नियामक से जैनरिक दवाओं के लिए मंजूरी मिली है ए सिपला लिमिटेड, बी सन फोर्मास्यूटिकल, सी जाइड्स, डी लूपिन, आंसर, सी जाइड्स एक्स्प्लनेशन, जाइड्स लाइफ साइंसेज को हाल ही में पोस्ट हर्पेटिक न्यूर लिगा से संबंधित जैनरिक दवा की मार्केटिंग के लिए अमेरिकी स्वास्थे नियामक, USFDA, से अंतिम मंजूरी मिल गई है इसके तहट कमपनी गेबा पेंटिन टेबलेट का प्रोड़क्शन और मार्केटिंग कर सकेगी जार्ज, गेबा पेंटिन टेबलेट के लिए यह अधिकार हासिल करने वाली पहली भारतिय कमपनी है तीन ट्रिलियन का बाजार पुंची करन पार करने वाली दुनिया की दूसरी कमपनी कौन बनी है A. Microsoft B. Tesla C. Apple D. TCS Answer A. Microsoft Explanation दिगगज टेकनोलोजी कमपनी Microsoft का बाजार पुंची करन तीन ट्रिलियन डॉलर को पार कर गया है Microsoft, iPhone निर्माता कमपनी एपल के बाद यह हाकड़ा छूने वाली दूसरी कमपनी है फिलहाल एपल दुनिया की सबसे मुल्यवान कमपनी है अगला प्राश्ट उस भारतिय क्रिकेटर का नाम क्या है जिसने 2023 में ICC One Day Player of the Year का पुरसकार जीता विराट कोहली ने ICC Awards 2023 में One Day Mains Player of the Year का पुरसकार जीता है यह चोथी बार है जब उन्होंने यह सम्मान प्राप्त किया है पहले 2012, 2017 और 2018 में अगला प्राश्ट हाल ही में किस देश की सरकार ने 22 जन्वरी को योध्या राम दिवस घूशित किया है A. South Africa B. Rus C. Canada D. Japan Answer C. Canada Explanation कनाडा ने 22 जन्वरी को योध्या राम दिवस घूशित करने का फैसला किया है कनाडा की तीन नगर पालिकाओं ने 22 जन्वरी को योध्या राम मंदिर दिवस घूशित किया है अगला प्राश्ट राश्ट्रिय बालिका दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है 24 जन्वरी 1966 को इंडिरा गांधी ने महेला प्रधान मंत्री की तौर पर शपत ली थी इसलिए 24 जन्वरी को भारत में राश्ट्रिय बालिका दिवस के रूप में मनाया जाता है इसका उद्देश भारत में लल्कियों को सहायता और अफसर प्रदान करना है अगला प्राश्ट हाल ही में किसने मुक्केबाजी से सन्यास की घोशना की है A. लवलीना बोर्गोहिन B. निखत जरीन C. दीपक हुर्डा D. मेरी कॉम आंसर D. मेरी कॉम मेरी कॉम ने अपनी उम्र का हवाला देते हुए सन्यास का एलान किया है मेरी कॉम मुक्केबाजी इतिहास में 6 वर्ल चैंपियनशिप के खिताब पर कबजा करने वाली पहली महिला मुक्केबाज है पांच बार की एशियाई चैंपियन 2014 एशियाई खेलों में स्वर्म पदक जीतने वाली भारत की पहली महिला मुक्केबाज थी हाल ही में केंद सरकार ने बहुभाशी शिक्षा के लिए कौन सा एप लांच किया है ए अनुवादिनी, भी भारत ट्रांसलेट, सी भाशा AI, डी चैट GPT 2.0 ए अनुवादिनी, एक्स्प्लिनेशन, शिक्षा में बहुभाशावाद को बढ़ावा देने की दिशा में एक महत्वपूर्ण कदम में, केंद सरकार ने एक Artificial Intelligence आधारित प्लैटफॉर्म, अनुवादिनी, एप पेश किया है इस पहल के तहट विद्याले और उच्च शिक्षा के अंतरगत सभी पाठ्यक्रमों के लिए अध्ययन सामगरी सम्विधान की आठवी अनुशूची में सम्मिलित भारतिय भाशाओं में डिजिटल रूप से उपलब्द कराई जाएगी अगला प्रशन, कौन सा राज ये दुनिया में अपनी तरह की पहली मेलानिस्टिक टाइगर सफारी स्थापित करेगा जिनके शरीव पर चौड़ी का लिधारिया होती है, अगला प्रशन, किस देश ने बच्चों के लिए मलेरिया के खिलाफ दुनिया का पहला नियमित टीकाकरण कार्यक्रम शुरू किया है कैमरून ने बच्चों के लिए दुनिया का पहला प्रमुक मलेरिया वेक्सीन कार्यक्रम 22 जन्वरी से शुरू किया है, जो इस बीमारी के खिलाफ वेश्विक लराई में एक महत्वपून कदम है, खासकर अफ्रीका में जहां मलेरिया से संबंदित लगभग 95 प्रतिशत अगला प्राश्न, प्रतिश्थित Freedom of the City of London सम्मान से किसे संब्मानित किया गया, ए, अदिती मिश्रा, बी, अजीत कुमार मिश्रा, सी, अनन्या मिश्रा, डी, अर्जुन मिश्रा, आंसर, बी, अजीत कुमार मिश्रा, एक्स्प्लेनेशन, भारत में जन्में मशहूर वकील अजीत मिश्रा को विधी एवं सार्वजनिक जीवन में उनके उत्कृष्ट योगदान के लिए प्रतिश्थित Freedom of the City of London पुरस्कार से सम्मानित किया गया, UK-India Legal Partnership UKLP कि संस्थापक और अध्यक्ष मिश्रा को 23 जन्वरी को ये पुरस्कार प्रदान किया गया, अगला प्रा अंसर, सी, सूर्यकुमार यादव, एक्स्प्लेनेशन, लगातार दूसरे वर्ष, भारत की T20 खिलारी सूर्यकुमार यादव को ICC पुरुष T20 International Cricketer of the Year पुरस्कार से सम्मानित किया गया है, शॉर्ट्स के अपने विविध मिश्रन के साथ, सूर्यकुमार ने 2023 में 50 के औस और 150 से आधिक कि स्ट्राइक रेट के साथ अपना दबदबा बनाया। मुख्यमंत्री मान ने कहा कि ये देश का पहला बल होगा जो सड़क सुरक्षा और यातायात प्रबंधन के लिए समर्पित होगा। मैच में नोवाग जोकोविच को हराया था। सिनन ने 17.25 करोर रुपे की पुरसकार राशी जीती। साल 1976 के बाद पुरुष एकल स्लेम प्रतियोगिता जीतने वाले वग इटिली के तीसरे खिलारी बन गए है। अरनास अबालेका ने महिला एकल का खिताब जीता अगला प्रशन। टाटा ने भारत की पहली प्राइवेट हेलिकॉप्टर असेंबली लाइन स्थापित करने के लिए किस के साथ समझोता किया है। A. Boeing, B. G. Aviation, C. A. Bus, D. Lockheed Martin, Answer, C. A. Bus, Explanation, France की Aerospace Company A. Bus टाटा के साथ मिलकर भारत की पहली निजी हेलिकॉप्टर असेंबली लाइन, F. A. L. स्थापित करेगी। A. Bus हेलिकॉप्टर ने नागरिक हेलिकॉप्टरों के लिए टाटा समू के साथ साजेदारी की घोशना की है। A. Bus और टाटा पहले से ही भारतिय वायु सेना को 56 विमानों की आपूर्ती के अनुबंद के तहट C. 295 सेन्य परिवहन विमान के लिए वदोदरा में एक F. A. L. अगला प्राशन भूमिका निभाई थी। दिसंबर 2023 में दीपती शर्मा पहली बार ICC, Player of the Month का अवोर्ड जीता था। अगला प्राशन भारतिय सेना, सयुक्ट सैन्य अभ्यास, साड़ा तंसीक का आयोजन किस देश के साथ कर रही है। A. ओमान, B. बहरीन, C. कतर, D. सौधी अरब, Answer, D. सौधी अरब, Explanation, भारत सौधी अरब सयुक्ट सैन्य अभ्यास, साड़ा तंसीक के पहले संसकरन का आयोजन राजस्थान के महाजन में किया जा रहा है। यह exercise 29 जनवरी से 10 फरवरी 2024 तक आयोजित की जाएगी। 45 सैन्य कर्मियों वाली सौधी अरब की टुकडी का प् D. रोहन बोपनना और मैट अबडेन, C. रोहन बोपनना और सिमोन बोलेली, D. मैट अबडेन और एंड्रिया वावसोरी, Answer, B. रोहन बोपनना और मैट अबडेन, Explanation, रोहन बोपनना और मैट अबडेन ने Australian Open पुरुष यूगल टैनिस चैंपियनशिप में एक टीम के रू पर पहुंचने वाले चौथे भारतिये टैनिस खिलारी हैं। अगला प्राशन, Beating the Retreat प्रतेक वर्ष के स्थान पर आयोजित की जाती है। संगीत मैप्रदर्शन में भारतिये सेना, नौसेना, वायूर सेना, डिल्ली पुलिस और केंद्रिये सशस्त्र पुलिस बल्ट सी एपी एफ के बैंड शामिल थे। अगला प्राशन, हाल ही में किसने नौवी बार बिहार के मुखिमंत्री पदकीश पतली। इनके साथ भाजपा के समराथ चौदरी और विजय सिन्हा ने डिप्टी सीएं की शपतली। अगला फ्राशन, फिल्मफेर अवोर्ड दो हजार चौबीस में सर्वश्रेष्ट लोकप्रिया फिल्म का अवोर्ड किस फिल्म ने जीता। अगला प्राशन, हाल ही में पुर्वोत्तर भारत के पहले नेचुरोपेथी हॉस्पिटल की नीव कहां रखी गई? A. इमफाल B. शिलॉन C. दिब्रुगर D. गुहाटी आंसर C. दिब्रुगर एक्स्पिनेशन आयुष मंत्री सर्बानंद सोनोवाल और असम के मुख्यमंत्री हिमंद विस्वा सर्मा ने पुर्वोत्तर में पहले योग और प्राकृतिक चिकित्सा अस्पतार नेचरोपती हॉस्पिटल की नीव रखी गई? असम के दिब्रुगर में 120 तरों वाले इस हॉस्पिटल की नी वेश के साथ लगभग 15 एकर भूमी पर तयार किया जा रहा है।